जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे chest workout के बारे में। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं workout. Exercise number 1, barbell incline bench press. इस exercise को करने के लिए सबसे पहले barbell में अपनी क्षमता अनुसार वेट लगाएं, फिर एक इंक्लाइन बेंच पर लेट जाएं, फिर barbell को अपने कंधे की चौड़ाई से थोड़ी दूर पर पकड़ें, फिर बार को अनलॉक करें, फिर barbell को धीरे धीरे नीचे की ओर लाते समय अपने chest के नीचे वाले हिस्से से टच कराएं और कुछ सेकंड के लिए रुकें, फिर barbell को ऊपर ले जाएं जैसा आप देख रहे हैं। इस exercise के आप 3 से 4 सेट्स 10 से 12 रेप्स के कर सकते हैं। Exercise number 2, standing low to high cable fly. इस exercise को करने के लिए दो पुली मशीन में बराबर वेट लगाएं, फिर उसके हैंडल को पकड़ें, फिर अपने पैक्स को फ्लेक्स करते हुए और एल्बोज को फैलाते हुए हैंडल को अपने chest की ऊंचाई तक खींचें और अपने chest muscles को कॉन्ट्रैक्ट करें ताकि chest पर लोड आ सके। हाथ आगे आने पर कुछ सेकंड के लिए रुकें, फिर नॉर्मल पोजीशन में आ जाएं। इस exercise के भी आप 3 से 4 सेट्स 10 से 12 रेप्स के कर सकते हैं। Exercise number 3, seated machine chest press. सबसे पहले मशीन में अपनी क्षमता अनुसार वेट लगाएं, फिर मशीन की सीट पर बैठकर उसके दोनों हैंडल को ओवर हैंड ग्रिप से पकड़ें, फिर हैंडल को हाथों से आगे की ओर प्रेस तब तक करें जब तक आपके हाथ सीधे ना हो जाएं और फिर वेट को पीछे जाने दें जैसा आप देख रहे हैं। इस exercise के आप 3 से 4 सेट्स 10 से 15 रेप्स के कर सकते हैं। Exercise number 4, machine chest fly. इसे करने के लिए सबसे पहले मशीन पर बैठकर मशीन फ्लाई के हैंडल को अंडर हैंड ग्रिप से पकड़ें, फिर हैंडल को धीरे धीरे अपने chest के सामने की ओर लाएं। एल्बोज को आप हल्का सा बाहर की ओर मोड़ सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे जब अपने हाथ सामने की ओर लाएं तो उनको आपस में टच ना कराएं। फिर कुछ सेकंड के लिए रुकें, फिर धीरे धीरे अपनी बाजुओं को और chest को बाहर की तरफ खोलते हुए नॉर्मल पोजीशन में आ जाएं। इस exercise के आप 3 से 4 सेट्स 10 से 12 रेप्स के कर सकते हैं। Exercise number 5, flat bench press. इस exercise को करने के लिए barbell में अपनी क्षमता अनुसार वेट लगाकर एक फ्लैट बेंच पर लेट जाएं, फिर रॉड को अपने कंधे से थोड़ी दूर पर पकड़ें, फिर रॉड को धीरे धीरे अपनी chest तक लाएं। जब रॉड आपकी chest से टच हो जाए तो रॉड को ऊपर ले जाएं। इस exercise के आप 3-4 सेट्स 10 से 12 रेप्स के कर सकते हैं। Exercise number 6, decline pushup. इस exercise को करने के लिए एक ऑब्जेक्ट का यूज करना है। फिर अपने पैरों को ऑब्जेक्ट पर रखें और अपने हाथों को ज़मीन पर रखें, फिर अपने शरीर को तब तक नीचे लाएं जब तक आपकी chest ज़मीन से टच ना हो जाए। फिर धीरे धीरे अपने शरीर को वापस ऊपर की ओर उठाएं। इस exercise को आप जितनी देर करना चाहें उतनी देर कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसी लगी एक बार कमेंट में जरूर बताना। जय हिंद।